इस वीडियो का टॉपिक है क्रिएटिंग Opposites of Words। तो इस वीडियो में हम कुछ अल्फाज के मुतज़ाद बनाना सीखेंगे। यहाँ पर आपको कुछ लेटर्स नज़र आ रहे होंगे। इन लेटर्स को प्रीफिक्सेस कहा जाता है और प्रीफिक्सेस दरअसल कुछ ऐसे लेटर्स होते हैं जो कि अल्फाज के शुरू में लगते हैं और इन लेटर्स को अल्फाज के शुरू में लगा देने से अल्फाज के मानी और वर्ड फॉर्म अक्सर तब्दील हो जाती है। मिसाल के तौर पर ये लफ्ज़ है हैप्पी। हैप्पी कहते हैं खुश को, और अगर हम इस लफ्ज़ से पहले एक प्रीफिक्स लगा दें जो कि हैं लेटर्स you और एन, तो ये बन जाएगा अनहैप्पी, यानी कि नाखुश। इसी तरह से ये दूसरा लफ्ज़ है कंप्लीट। कंप्लीट कहते हैं मुकम्मल को, और अगर कंप्लीट से पहले I N का प्रीफिक्स लग जाए तो ये बन जाता है इनकम्प्लीट, यानी कि नामुकम्मल। इसी तरह से एक और लफ्ज़ की एग्जांपल देखते हैं। ये लफ्ज़ है प्योर। प्योर कहते हैं खालिस को, और प्योर से पहले अगर हम I am का प्रीफिक्स लगा दें तो ये बन जाता है इम्प्योर, यानी कि नाखालिस, कोई ऐसी चीज़ जिसमें मिलावट की गई हो। तो यहाँ पर इन अल्फाज की एग्जांपल्स की मदद से हमें पता चलता है कि किस तरह से किसी भी लफ्ज़ के आगे अगर हम कुछ लेटर्स का इजाफा कर दें, कोई प्रीफिक्स लगा दें, तो उन अल्फाज के मानी मुख्तलिफ या फिर तब्दील हो जाते हैं। और यहाँ पर चूँकि हम बात कर रहे हैं अल्फाज के ऑपोजिट्स यानी कि मुतज़ाद की, तो हम देख सकते हैं कि un, in और im कुछ ऐसे प्रीफिक्सेस हैं जिनको लगा देने से अल्फाज के मानी उल्ट हो जाते हैं, जैसे कि हैप्पी से हो गया अनहैप्पी, कंप्लीट से हो गया इनकम्प्लीट और प्योर से इम्प्योर। तो अब हम इन्हीं प्रीफिक्सेस से मुतल्लिक एक एक्टिविटी कर लेते हैं। Write the opposites of the following words. इस एक्टिविटी में हमें करना ये है कि हमें कुछ अल्फाज दिए गए होंगे और हमें इन प्रीफिक्सेस में से किसी एक प्रीफिक्स को लगाकर उन अल्फाज के ऑपोजिट्स क्रिएट करने हैं। तो देखते हैं कि कौन से अल्फाज हैं। कैपेबल, केपेबल कहते हैं काबिल को और अब हमें इससे पहले एक प्रीफिक्स लगाकर इसका ऑपोजिट बनाना है। तो आपके ख्याल में केपेबल से पहले कौन सा प्रीफिक्स लगेगा? un, in या im? केपेबल का ऑपोजिट बनाने के लिए इसके साथ जो प्रीफिक्स लगता है वो है in और ये लफ्ज़ बन जाएगा इनकेपेबल। केपेबल कहते हैं काबिल को और इनकेपेबल इस तरह से कहा जाता है ऐसे शख्स को जो कि काबिल नहीं होता। दूसरा लफ्ज़ देखते हैं यूज्ड यानी कि इस्तेमाल शुदा और यूज्ड के साथ जब हम un का प्रीफिक्स लगाते हैं तो ये बन जाता है अनयूज्ड, गैर इस्तेमाल शुदा या फिर ऐसी चीज़ जिसको इस्तेमाल ना किया गया हो। विजिबल विजिबल कहते हैं किसी ऐसी चीज़ को जो नज़र आ रही होती है और इसके साथ जब in लग जाता है तो ये बन जाता है इनविजिबल यानी कि गायब या फिर ऐसी चीज़ जो नज़र ना आ रही हो। वाइज यानी कि अक्लमंद। वाइज से पहले un लग जाएगा और ये बन जाएगा अनवाइज यानी कि बेवकूफ़। पॉसिबल यानी कि मुमकिन, ऐसी चीज़ जो हो सकती है और अगर इससे पहले हम im लगा दें तो ये बन जाता है इम्पॉसिबल यानी कि नामुमकिन। अगला लफ्ज़ है डायरेक्ट। अब डायरेक्ट एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके बहुत सारे मतलब हो सकते हैं, जैसे कि किसी की रहनुमाई करना या फिर बराह रास्त या फिर सीधा। और इसके साथ जब हम in प्रीफिक्स लगा देते हैं तो ये बन जाता है इनडायरेक्ट। कॉमन यानी कि आम और un का प्रीफिक्स लगा देने से इसका ऑपोजिट बन जाता है जो कि है अनकॉमन यानी कि जो चीज़ आम ना हो या फिर ख़ास। करेक्ट यानी कि सही और इनकरेक्ट यानी कि गलत। प्लेजेंट खुशगवार और प्लेजेंट से पहले अगर यू एन लग जाए तो ये बन जाता है अनप्लेजेंट यानी कि नाखुशगवार। और आखिरी लफ्ज़ है सफिशेंट। सफिशेंट कहते हैं काफ़ी को और इनसफिशेंट कहते हैं नाकाफ़ी को।
तो यहाँ पर ये वीडियो मुकम्मल हो गई। इस वीडियो में हमने सीखा कि हम किस तरह से कुछ प्रीफिक्सेस लगाकर अल्फाज के ऑपोजिट्स बना सकते हैं। किस लफ्ज़ के साथ कौन सा प्रीफिक्स आएगा उस बारे में कोई ख़ास रूल नहीं है इंग्लिश लैंग्वेज में, तो बेहतर ये है कि हम इन अल्फाज को इनके ऑपोजिट वर्ड्स के साथ याद रखने की कोशिश करें। तो ये थे ऐसे तीन प्रीफिक्सेस जो कि अल्फाज के साथ लगने पर अल्फाज के मानी तब्दील हो जाते हैं, या फिर इस तरह से कह लें कि इन प्रीफिक्सेस के लगा देने से अल्फाज के ऑपोजिट्स क्रिएट किए जा सकते हैं। तो इस बारे में मज़ीद अच्छी तरह समझने के लिए आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और साथ-साथ पढ़ने, लिखने और सीखने का अमल जारी रखिए।